असलाम आलेकूं माइटू फैमिली कैसे हैं आप सब लोग आई होब कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे खुशहाल होंगे और अपने अच्छे से ध्यान भी रख रहे होंगे मैं भी अलहमदलिल्ला बहुत अच्छी हूँ और मॉर्निंग में आज मैं अपने लिए किसी दिन पनीर पराठा खा लें या फिर किसी दिन इस प्राउटेट कुछ आप खा सकते हैं लेकिन वह कच्छे नहीं खाना है आपको थोड़ा सा उसको मतलब स्टीम करके या फिर सौटे करके ही खाना है नहीं तो डाइजेस्टिव ठीक नहीं रहती है तो इसलिए मैंने यहां पर फ्राइपन पर कुछ प्याज यह अहरी मिर्च डालके फिर यह स्प्राउटेट चने जो है उसको मैंने डाल दिया है विस इसको हलके से सौटे करना है आपको हलका समय नमक डाला है इसमें और काली मिर्च का जो पाउडर है बो में डालूंगी और थोड़ा सा टमाटर ताकि इसका टेस्ट जहें थोड़ा खटपन आ जाए तो खाने में अच्छ लगेगा और इसके साथ मैं लूँगी एक ग्लस वार्प मिल्क मिल्क आपको रोज लेना है सुबा शाम जबकि मैं नहीं लेती हूँ मैं एक टाइम लेती हूँ या किसी दिन इसकी पी कर देती हूँ क्योंकि कभी मन नहीं करता है पीने का तो मैं इसकी पी कर देती हूँ और यहां पर यह देखिए हलका सा मतलब सॉप्ट हो गया है मतलब यह बन चुका है अब इसमें मैं डालूंगे टमाटर काली मिर्स का पाउडर बस यह हमारा ब्रेकफस्ट जो है बन गया अब मैं बना रही हूँ मैं अपने बेटी के लिए बना रही हूँ पराटे जो कि वो लोग चाई से खा लेंगे पराटे उदर मैंने चाई बनाने को रख दी है तो साथे साथ हम तीनों नास्ता कर लेंगे भी उसके पापा घर पर नहीं ये बाहर है तो हम तीनों सुबा के नास्ता कर लेंगे यह देखे कितना यामी दिख रहा है लोकिंग नाइस यह बहुत है टेस्ट यह खाने में हेल्दी भी है आप बना के खा के देखिएगा अब आगे को प्रेगनिंग सी वाला यह व्लॉग जो है एक दो यह आने वाला है फिर तो मेरा डेलिवरी डेट आ रहा है तो नेक्स्ट व्लॉग में मेरव बेबी आ जाएगा तो मतलो वो व्लॉग आपको देखने को मिलेगा में कोशिश करूंगी मैं हस्पिटाल जब जाओंगी तो वीडियो बनाने की कोशिश करूंगी अगर अलोँ होगा तो न्यक्ति फिर भी मैं कोशिश करूंगी मेरा डेलिवरी व्लोग जो है वो आपको शेया आपके साथ शेयर करने के पूरी कोशिश करूंगी जितना हो सके तो यहां पर जो है मैं मेरे बेटी को पराठे और चाय दे रही हो और यह मेरा नाश्ता है हुआ है तो आज दुपर का खाना जो है मेरे हाजबेन बनाएंगे तो उसके लिए मैं थोड़ा मतलब उनको हेल्प के लिए सबजी काटके दे रही हूं सबजी काटके दोके दे दूंगे उनको तो वो खुद बना लेंगे क्योंकि मुझे खड़ी होके खाना बनाना थोड़ा इस टैम मतलब प्रॉब्लम हो रही है इसलिए वो हमको मदद करते हैं इसले वीडियो में भी आप लोगो कर लेंगे कोई जब और जस्ति नहीं करती हो कि उनको की काम कर दे मेरा लेकिन वो खुद से करते उनको अच्छे लगता है कई बर क्या होता है ड्यूरिंग प्रेग्नेंसी आपको मतलब लास्ट मांत जब चल रहा होता है आपको ज़्यादा दिर थक खड़े होके काम करना मुश्किल हो जाता है तो इसलिए अगर कोई हेल्प करने वाला मिल जाए तो क्या बात है तो यहां पर दिखें तेल में मैंने गोबी को डाला है हलका से रोष्ट कर लेना है बस इतना है कम मैंने किया है और बाकी का बहुत सारे करें है और यहां पर यह सबजी खुद उन्होंने मतलब बनाई है इसमें मचली डालके गोबी की सबजी उदर बन रहा है और यहां पर फ्राइंट प्राइंट पर तेल डालके इसमें जो एक कच्चा टमाटर जो होता है वो बनेगा उसमें मचली डालके यह भी सबजी बहुत अच्छी बनती है खट्टा बनता एकदम अच्छा भी लगता है खाने में जर लगता है खाने में